लो गाईज, तो पिछले एपिसोर में हमने देखा था कि सोल्जर बॉय को आखे सारे सच्चा ही पता चल जाती है कि होमलेंडर कोई और नहीं बल्कि उसी का बेटा है और बुचर के पाच में से चार डोस कम्प्रीट हो चुके हैं और अगर उसने एक और डोस लिया तो उसकी मौत तो पकी है तो मेरे नाम है अदिया, अगर आपको भी मेरी तरह सूपर येर उसके बारे में जानकारे जानना पसंद है तो चैनल के जुरू सब्सक्राब कर दीजेगा तो एपिशोड की शुरुआत में हम देखने को मिलता है कि होमलेंडर रायन का पता लगा लेता है और उसे अपने साथ ले जाता है वहीं दूसरी तरफ जो पिछले एपिशोड में स्टार लाइट ने होमलेंडर का वीडियो सोचल मीडिया पर डाला था उसके वज़े से शहर में लोग नारा लगाते है कि आखिर मेव को आज़ात करो मेव को जहरीली गैस देकर बेहुच किया जाता है और हॉस्पिडर ले जाते वक्त वो वहां से भाग जाती है और बॉइस की यहां चली आती है यहां ब्लैक नोर होमलेंडर के पास वापस आ जाता है और उसको सारी सच्चाई बता देता है लेकिन इस सच्चाई को उसने इतनी देर होमलेंडर से चुपा कर रखा इसलिए होमलेंडर खुद ही उसको मार देता है बुचर हुवी को बेहुच करके आकेले ही होमलैंडर को मानने चला जाता है soldier boy के साथ उसे लगता है उसके छोटे भाई के तरह वो हुवी को भी खो देगा देखो बुचर भली मूँपर गालिया देता है किसी को मारता है या फिर बुरा बरताव करता है लेकिन ये बंदा दिल चाह है बाद में Homelander Deep से कहता है कि अगर तुम मेरा साथ देना चाहते हो तो तुम्हें President को मारना पड़ेगा उसके कहने पर Deep President को मार देता है ऐसा इसलिए होता है क्योंकि पिछले एपिसोड में Homelander ने Victoria से वादा किया था कि वो उसकी मदद ज़रू करेगा आखिरकार बुचर Soldier Boy को Homelander के सामने ले आता है लेकिन Homelander वहाँ पर Soldier Boy को Ryan से मिलवाता है लेकिन इस सबसे भी वो नहीं रुखता है वो Homelander को मारने के कोशिच करता है लेकिन बीच में Ryan आ जाता है उसे Soldier Boy पीछे ढखेलता है लेकिन इसी चकर में Ryan को चोटा जाती है ये देखकर Homelander और बुचर दोनों Soldier Boy को मारने लगता है इसी बीच मेव भी अपना बदला ले ले लेती है Homelander से उसे बहुत बुरी तरह मारती है लेकिन इस लड़ाए में मेव अपनी एक आग खो देती है बात में Soldier Boy को रोकने के लिए और उसे लडने के लिए The Boys की पूरी टीम आ जाती है लेकिन उसे फिर भी वो रोक नहीं पाता है आखिर में Soldier Boy अपनी एनरजी से सब को उड़ाने ही वाला होता है तब ही बीच में मेव आ जाती है और उसे बिल्डिंग से लेकर नीचे कूच जाती है और वहीं बहुत ही बड़ा ब्लास हो जाते है उस ब्लास में मेव तो बच जाते है लेकिन उसके सारे पावस वो खो देती है जैसे कि किमिकों ने पिछली बार खोएते सोलजर बॉय से लड़ते वक्त वहीं दूसरी तरफ सोलजर बॉय को भी बेहोस करके कैद किया जाता है बुचर की पाच टोज कंपलीट होनी की वज़ए से डॉक्टर उसे कहते है कि अब सिर्फ वो कुछी महीने जिंदा रहे पाएगा आखिर में ना ही सोलजर बॉय मरता है और ना ही होमलैंडर मरता है तो कहानिया भी बाकी है तो फॉर्थ सीजन तो पक्का समझो तो अब प्रेसिडेंट की जगा विक्टोरिया ने ले ली है तो उसे रोकना तो पड़ेगा बॉयस कोई एक और मिशन है तो इसलिए फॉर्थ सीजन तो पक्का ही आएगा अज के लिए बस इतना है गाइस अगर इसी तरह आपको भी सूपर हेरो उसके बारे में जानकारी जाना पसंद है तो चैनल को जोर सब्सक्राब कर देजेगा थैंक्यू